नमस्ते बच्चों, welcome to Abhijeet classes. बच्चों, आज के इस सेशन में हम शुरू करने वाले हैं हमारी क्लास 12th का नया चैप्टर, जो कि है chapter number 2 inverse trigonometric function. बच्चों, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सा चैप्टर है और बहुत मज़े आने वाला है आपको इस चैप्टर में, ठीक है। लेकिन इस चैप्टर में कुछ कॉन्सेप्ट्स अगर आपके क्लियर होंगे तो आपको इसमें बहुत मज़ा आएगा, ठीक है। तो वो कॉन्सेप्ट आपको समझना बहुत ज़रूरी है, तो इसलिए इस चैप्टर को बहुत ध्यान से पढ़िएगा, क्योंकि आगे आने वाले कुछ चैप्टर्स में भी इनकी रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। तो हम चालू करते हैं आज हमारा चैप्टर 2 इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। अब सबसे पहला हमारा जो यहाँ पे नाम दिखाई दे रहा है इनवर्स, ठीक है। तो हमको मतलब क्या करना है, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का इनवर्स फाइंड आउट करना है। तो इनवर्स का जब भी नाम सुनते हैं हमको क्या जहन में आता है, यही आता है कि कोई भी फंक्शन अगर होता है तो उसका इनवर्स कब मिलता है। तो कोई भी फंक्शन का इनवर्स तभी मिलता है जब वो फंक्शन क्या क्या होता है आपका, 1 1 हो और 1 1 एंड ऑन टू हो, या उसको या ऐसा कहें हम कि वो फंक्शन क्या हो आपका, बाइजेक्टिव हो, तब जाके हम उस फंक्शन का इनवर्स फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन ये आता है कि जो हमने अभी तक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन पढ़े हैं उसमें क्या था, तो जितने हमने ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस पढ़े हैं वो सब क्या थे, क्या उसका इनवर्स फाइंड आउट कर सकते थे? नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि वो फंक्शन हमारे 1 1 और ऑन टू फंक्शन नहीं थे। तो उसको लिख देंगे आप are not 1 1 and onto function. अब वो जब 1 1 और ऑन टू फंक्शन है ही नहीं तो उसका इनवर्स तो हम फाइंड आउट कर नहीं सकते। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर जब हम ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन हमारा 1 1 और ऑन टू फंक्शन नहीं है तो उसका जब इनवर्स फाइंड आउट नहीं कर सकते तो ये चैप्टर कैसा है जिसमें inverse trigonometric function find out करना है। अब नाम तो उसका इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, मतलब इनवर्स तो फाइंड आउट होगा, ठीक है, लेकिन क्या होगा, किसी कंडीशन पे होगा। कंडीशन कैसे, जैसे बच्चों देखो, कभी कभी क्या होता है ना, आप लोगों को कहीं अपने फ्रेंड की बर्थडे पार्टी में जाना होता है, ठीक है। आप पेरेंट्स से जो है रिक्वेस्ट करते हो कि आज मेरे फ्रेंड की बर्थडे पार्टी है, मुझे उसमें जाना है। तो क्या होता है, आपके पेरेंट्स मना कर देते हैं, लेकिन फिर आप जब बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करते हो तो वो आपको जाने के लिए हाँ बोल देते हैं, लेकिन एक कंडीशन के साथ बोलते हैं। क्या बोलते हैं आपसे, बोलेंगे बेटा जल्दी आ जाना या 9 बजे के पहले आ जाना, ठीक है। तो मतलब आपके ऊपर क्या करा है, एक रिस्ट्रिक्शन लगा दिया है ना, उसी कंडीशन पे आपको बाहर जाने दिया। अब बात ये आती है कि अगर हमको इस ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का इनवर्स फाइंड आउट करना है तो इस फंक्शन को 1 1 और ऑन टू बनाना पड़ेगा, ठीक है। अब ये फंक्शन 1 1 और ऑन टू कब बन पाएगा, तो ये फंक्शन 1 1 और ऑन टू तभी बन पाएगा ना जब हम क्या करें, इसका जो डोमेन और रेंज है उस पर कुछ रेस्ट्रिक्शन लगा दें, ठीक है। तो अगर हम क्या करें, इसके डोमेन और रेंज को रेस्ट्रिक्ट कर दें, क्या कर दें इसके डोमेन और रेंज को जो डोमेन और जो रेंज होगी आपकी उसको हम क्या कर देंगे, रेस्ट्रिक्ट कर देंगे, तब जाके जो है ये फंक्शन क्या होगा, 1 1 और ऑन टू बन जाएगा। और अगर ये फंक्शन 1 1 और ऑन टू बन गया तो फिर हम इसका inverse trigonometric function find out कर सकते हैं। अब बच्चों हम बात करते हैं एप्लीकेशंस की, कि जो हमारा इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है उसकी एप्लीकेशन कहाँ कहाँ हो सकती है, कहाँ उसका यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए, एक तो इसका आपका यूज़ होगा सबसे पहला कैलकुलस में। जब हम कैलकुलस पढ़ेंगे तो वहाँ पे हम इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का यूज़ करेंगे। वहाँ पे इसका यूज़ कैसे होगा, तो वहाँ पे हम इंटीग्रल्स को डिफाइन करने में जो है इसका यूज़ करेंगे। तो हम लिख सकते हैं कि डिफाइन मैनी इंटीग्रल्स, बहुत सारे इंटीग्रल्स ऐसे होंगे जिनको कि हमको क्या करना पड़ेगा, डिफाइन करना पड़ेगा। तो उनको हम डिफाइन कर सकते हैं with the help of this inverse trigonometric function. इसके अलावा और भी इसके यूजेज हैं, जैसे कि साइंस की फील्ड में इसका यूज़ होगा। साइंस में हम फिजिक्स में भी इसका यूज़ करते हैं। जब हम वेव्स की स्टडी करेंगे तो वहाँ पर हम ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन और इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का यूज़ करते हैं। इसके अलावा इंजीनियरिंग की बहुत सारी फील्ड होती है जहाँ पे कि हम इसका यूज़ करेंगे। तो कुल मिला के बात यह है कि जो हमारे इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है इसका बहुत ही ज़्यादा एप्लीकेशन हमारे आगे आने वाली स्टडी में होने वाला है, इसलिए हमको इसको बहुत ही ध्यान से और बारीकी से इसको समझना है। अगर आपने इसको अभी अच्छे से समझ लिया तो आगे जाके आपको जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो आपका यहाँ से क्लियर हो जाएगा, तो आगे आपको स्टडी में इसमें बहुत हेल्प मिलने वाली है। आप आगे के जो टॉपिक्स होंगे बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। बच्चों तो अब बात आती है हमारे basic concept of inverse trigonometric function. तो देखिए बच्चों, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के पहले ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को थोड़ा सा याद कर लें, तभी तो उसका इनवर्स फाइंड आउट कर सकते हैं हम, ठीक है। तो थोड़ा सा हम पीछे चलते हैं और अपने क्लास 11th में पहुंचते हैं, जहां की हमने ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को पहली बार देखा था। तो अब काफ़ी टाइम हो गया है और मुझे उम्मीद ही नहीं, पूरा विश्वास है कि आप लोग उसको अब भूल चुके होंगे, बहुत से बच्चे उसको भूल चुके होंगे, है ना। तो थोड़ा सा अपन उसको रिवाइज़ कर लेते हैं, क्योंकि कुछ भी कहो जो भूली बिसरी बातें हैं उनको थोड़ा याद करना ज़रूरी होता है, है ना। तो उसीलिए हम क्या करते हैं, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को थोड़ा सा रिवाइज़ कर लेते हैं, ताकि अब जो इनवर्स पढ़ेंगे तो वहाँ पे हमको वो सब चीज़ें याद रहें। देखो, तो हमारी शुरुआत हुई थी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में, हमने पढ़ा था कि जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन होते हैं वो किस तरीके से डिफाइंड थे। तो sine such that r to -1 to 1। अब ये तो सबको मालूम ही होगा कि ये जो वैल्यू है अपनी, ये क्या होती है, ये डोमेन है।
और इस साइड की जो वैल्यू है हमारी ये रिप्रेजेंट करती है रेंज को, मतलब कहाँ से मिलती है हमको वैल्यू, रेंज को, रेंज से। दूसरी बात ये है कि ये सब जो हमने यहाँ पे वैल्यूज़ लिखी हुई हैं ये अपने नेचुरल डोमेन और नेचुरल रेंज है, मतलब जो उसका ओरिजिनल है वो है, ठीक है। अब इसमें जो रेस्ट्रिक्शन लगाना वो हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन अभी हमने जो क्लास 11th में पढ़ा था वो चीज़ देख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कहने का मतलब क्या है कि जो साइन की वैल्यू हम रखेंगे, जैसे कोई भी फंक्शन हम ले लेते हैं sine x is equal to y, तो ये जो x की वैल्यू हम रखेंगे कहाँ से पुट करेंगे, डोमेन से, और डोमेन में क्या रख देंगे हम, कोई भी रियल नंबर रख देंगे, कोई भी आप रियल नंबर यहाँ पे पुट करोगे तो y जो हमको मिलेगा वो क्या मिलेगा, वो -1 से 1 के बीच में मिलेगा। अब दूसरी बात आती है कि ये हमारा जो ब्रैकेट आपको दिखाई दे रहा है, कौन सा ब्रैकेट है, स्क्वायर ब्रैकेट। इसका क्या मतलब है, कुछ याद आया आपको? बिल्कुल सही, जो स्क्वायर ब्रैकेट है ये रिप्रेजेंट करता है हमारा क्लोज्ड इंटरवल, और इस तरीके का जो ब्रैकेट होगा आपका वो रिप्रेजेंट करेगा आपका ओपन इंटरवल। तो कहीं कहीं पर क्लोज इंटरवल आपको दिखाई देगा और कहीं आपको ओपन इंटरवल दिखाई देगा। पहले थोड़ा सा जान लेते हैं इसको। क्लोज इंटरवल में क्या होता है कि जो दोनों नंबर है, जैसे यहाँ पर है -1 और 1, तो ये जो y की वैल्यू होगी ये अपनी इसमें -1 और 1 क्या होगा, इंक्लूडेड होगा, ठीक है, क्योंकि ये क्लोज्ड इंटरवल है। मतलब क्या होगा, जो y की वैल्यू होगी वो ग्रेटर देन और इक्वल टू होगी -1 से और लेस देन और इक्वल टू होगी 1 से इन क्लोज्ड इंटरवल। और जो ओपन इंटरवल होगा, अगर इसमें भी वैल्यू -1 और 1 है तो यहाँ पे जो y मिलेगा वो क्या होगा, वो आपका ग्रेटर होगा -1 से और लेस होगा 1 से। दोनों में डिफरेंस समझ में आया? यहाँ पर -1 और 1 इंक्लूडेड नहीं है, ठीक है, यहाँ मैंने इक्वल टू का साइन नहीं लगाया है। जबकि क्लोज इंटरवल में क्या होता है कि -1 और 1 भी क्या रहेगा अपना, इंक्लूडेड रहेगा। तो इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। चलिए तो आगे बढ़ते हैं हम। तो यहाँ पर फिर क्या समझ में आया कि जो हम x की वैल्यू रखेंगे वो कोई भी रियल नंबर रखेंगे तो y हमको क्या मिलेगा, -1 टू 1 मिलेगा क्लोज्ड इंटरवल में। फिर नेक्स्ट फंक्शन था हमारा cos, वो किस तरीके से डिफाइंड था, तो cos such that r to -1 to 1, मतलब यहाँ पे भी क्या मतलब है, डोमेन हमारा r है और जो हमको रेंज मिलेगी वो -1 से 1 के बीच में मिलेगी, क्लोज इंटरवल रहेगा, ठीक है, सेम जैसा साइन के केस में था। चलिए नेक्स्ट है हमारा फंक्शन टेन। तो टेन किस तरीके से डिफाइंड है, तो tan such that r minus x, x की कंडीशन क्या दी है, x such that x plus 2n plus 1 pi by 2 where n belongs to z, और उसका रिजल्ट क्या मिल रहा है, जो रेंज मिल रही है वो कोई भी रियल नंबर आपको मिलेगा।
अब थोड़ा सा इसको समझ लेते हैं ये क्या चीज़ है। तो देखो जो x, मतलब इसमें हम क्या करेंगे, 10 में हम सारे रियल नंबर रखेंगे लेकिन कुछ नंबर्स को छोड़ के। अब वो नंबर्स क्या हैं, तो देखो यहाँ पे जो 2n + 1 है ये क्या रिप्रेजेंट करता है, ओड नंबर्स को रिप्रेजेंट करता है, है ना। ओड नंबर को लिखते थे इस फॉर्म में 2n + 1 के फॉर्म में। तो यहाँ पर क्या होगा, आप ओड नंबर का मल्टीप्लाई करोगे पाई बाई 2 से, तो जितने भी ओड नंबर हैं, ठीक है, जैसे 1, 3, 5, 7, इसके मल्टीपल के फॉर्म में जो पाई बाई 2 होगा वो इसकी डोमेन में प्रेजेंट नहीं होगा। थोड़ा सा समझ लीजिए इसको कैसे, जैसे कि हमारा पाई बाई 2, हम r की वैल्यू कुछ भी रखें लेकिन पाई बाई 2 नहीं रखना है, ठीक है। दूसरा नंबर क्या होगा आपका, तो 3 पाई बाई 2 नहीं रखना है, क्योंकि ये भी क्या है, ऑड मल्टीपल हो गया ना। जैसे पाई बाई 2 का मल्टीप्लाई कर दिया हमने 3 इंटू पाई बाई 2, अभी आपको बताया ये क्या है 2n + 1, आप n की वैल्यू रखते जाइए 0 1 2 3, n काय से बिलोंग कर रहा है, देखिए n belong कर रहा है z से, तो जब हम इस फंक्शन में इसमें n की वैल्यू 0 1 2 3 सब रखेंगे हम, तो क्या होगा, आपको यहाँ पर मिल जाएगा इस तरीके से, ठीक है, मतलब आपको यहाँ पे ऑड नंबर मिलेगा। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पाई बाई 2, 3 पाई बाई 2, 5 पाई बाई 2, ये सारी वैल्यूज़ हमको डोमेन में पुट नहीं करनी है। इसके अलावा सारे रियल नंबर्स हम यहाँ पे पुट कर सकते हैं। और जो हमको रेंज मिलेगी वो क्या मिलेगी, रियल नंबर्स, कोई भी रियल नंबर हमको यहाँ पे मिल सकता है, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं कोट के केस में। तो कोट में भी क्या है, cot such that r minus x, अब यहाँ पे x क्या है, x is equal to n pi, n क्या है आपका, कोई भी नंबर होगा मल्टीपल के फॉर्म में, तो यहाँ पे n belongs to z, n काय से बिलोंग कर रहा है, z से बिलोंग कर रहा है, z क्या है, सेट ऑफ इंटीजर्स है। तो n की वैल्यू आप कोई भी रखोगे तो यहाँ पे क्या मिलेगा हमको, इस तरीके से मिलेगा ना, ये पाई, फिर 2 पाई, फिर 3 पाई, 4 पाई, इस तरीके से वैल्यू मिलेगी। माइनस में भी मिल सकती है, -2 पाई, इस तरीके से जो वैल्यूज़ होंगी वो हमको यहाँ पे इसमें काउंट नहीं करना है, ठीक है। तो कोट की वैल्यू क्या होगी, all real numbers except multiple of pi, pi के मल्टीपल यहाँ पे काउंट नहीं होंगे। और ऊपर वाले में क्या था, पाई बाई 2 के ऑड मल्टीपल्स काउंट नहीं हो रहे थे, और आपको जो रेंज मिलेगी वो आर मिलेगी। चलिए नेक्स्ट फंक्शन देखते हैं, sec r minus x such that x is equal to 2n plus 1 pi by 2 where n belongs to z, और रेंज मिल रही है आपको r minus open में -1 to 1। देखिए यहाँ पे भी सेम वही चीज़ है, ये क्या है आपका odd multiple of pi by 2, मतलब जो हमारी सेक का डोमेन होगा उसमें भी सारे रियल नंबर्स प्रेजेंट होंगे एक्सेप्ट पाई बाई 2 की ये सारी वैल्यूज वहाँ पे प्रेजेंट नहीं होगी। ये वैल्यू हमको डोमेन में नहीं रखना है, इसको छोड़ के कोई भी रियल नंबर हम डोमेन में रख सकते हैं। बात क्लियर है? इसमें आप माइनस भी इंक्लूडेड होगा, -पाई बाई 2, ये सारी वैल्यूज भी हमको इस तरीके से नहीं रखना है, माइनस और प्लस दोनों में। और जो रेंज मिलेगा वो क्या मिलेगा, ऑल रियल नंबर्स मिलेंगे एक्सेप्ट -1 और 1 के बीच के छोड़ के। मतलब देखिए यहाँ पे मतलब क्या है, ये है आपका ओपन इंटरवल। अभी आपको बताया था ओपन इंटरवल में क्या है कि ये जो y की वैल्यू होगी वो -1 और 1 के बीच में होगी, तो -1 और 1 को छोड़ के उसके बीच की जितनी वैल्यू होगी वो हमको रेंज में नहीं मिलेगी। इसके अलावा सारी रियल वैल्यूज हमको रेंज में मिल जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं कोसेक पे। तो कोसेक फंक्शन क्या था, such that r minus x such that x is equal to n pi। यहाँ पे क्या है हमारे पास में, n belongs to z and जो हमको रेंज मिल रही है वो मिल रही है r minus open interval में -1 to 1। अब यहाँ पे क्या मतलब है, तो ये अगेन वही बात हो गई आपकी, जैसे कि पाई, 2 पाई है ना, 3 पाई, ये सारी वैल्यूज हमारी क्या होंगी, कोसेक के डोमेन में काउंट नहीं होगी, उसको छोड़ के कोई भी रियल नंबर हम यहाँ पे रख सकते हैं। उसी तरीके से नेगेटिव में भी -2 पाई, -3 पाई, ये सारी वैल्यूज आपको आर में नहीं रखना है, सॉरी आपको डोमेन में नहीं रखना है। और जो रेंज मिलेगा वो क्या मिलेगा आपको, all real values except -1 और 1 के बीच की वैल्यू को छोड़कर बाकी जितनी वैल्यूज़ हैं वो सब आपकी आर में प्रेजेंट होगी, मतलब रेंज में वो सारी वैल्यूज़ आपकी मिल जाएंगी। अब हम हमारी कहानी को आगे बढ़ाते हुए लेकर के चलते हैं बेसिक कॉन्सेप्ट पे। अब जो मेन स्टडी है हमारी यहाँ से शुरू होने वाली है इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के बारे में, ठीक है। तो पहले तो हम इसका थोड़ा सा जो बेसिक कॉन्सेप्ट है, है ना, कि इसका जो प्रारूप है वो हम समझ लेते हैं। तो ऑलरेडी अभी तक जो हमने पढ़ा था उसमें क्या क्या पढ़ा था, हमने पढ़ा था कोई भी फंक्शन है हमारे पास में, ठीक है, वो किस तरीके से डिफाइन होता था, function such that x to y, ठीक है। यहाँ पर x क्या है हमारे पास में, x है हमारा डोमेन और जो y है वो काय से बिलोंग करेगा, तो y होगा आपका कोडोमेन, या हम ये भी कह सकते हैं कि y हमारा क्या है, जो है रेंज है, है ना। तो हम उसको जो है डोमेन बोले, कोडोमेन बोले या रेंज बोले, एक ही बात है, क्योंकि अब जब ये फंक्शन हमारा, हम ये मान के चल रहे हैं कि ये फंक्शन हमारा क्या है, 1 1 और ऑन टू है, ठीक है। तो f x is equal to y, ये हमारे पास में यहाँ कोई फंक्शन गिवन है, ठीक है, किस तरीके से f x is equal to y, और हमने माना कि ये फंक्शन क्या है आपका, फंक्शन हम बोल देते हैं कि ये फंक्शन हमारा 1 1 और ऑन टू दोनों हैं। तो अब हमको इतनी बात समझ में आ गई है कि अगर कोई भी फंक्शन 1 1 और ऑन टू होगा तो उसका f inverse मिल जाएगा, है ना, मतलब हम इस फंक्शन का f inverse find out कर सकते हैं। तो मान लेते हैं कि इसका जो f inverse होगा वो क्या होगा, उसको हम डिनोट कर देते हैं g से, है ना। किस तरीके से करेंगे, तो हमने देखा था कि जो हमारा फंक्शन होता है, है ना, उसकी जो रेंज होती है वो अब जब इन्वर्स बन जाएगा तो वो उसके लिए क्या बन जाती थी, डोमेन। मतलब यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका, जो इन्वर्स फंक्शन है हमारा उसका डोमेन क्या होगा, जो हमारा मेन फंक्शन था उसका जो रेंज थी वो अब क्या बन गया हमारा डोमेन। और जो इस इन्वर्स फंक्शन की रेंज होगी वो क्या होगी, जो पहले हमारा डोमेन था। बात समझ में आ रही है? यही करते आए थे हम फर्स्ट चैप्टर में, पूरा यही करा हमने, जब हमने इन्वर्स के बारे में पढ़ा था तो वहाँ पे यही चीज़ हमने डिस्कस की थी, है ना। तो अब हमारा जो फंक्शन है वो क्या बन जाएगा, g of y is equal to हो जाएगा आपका x। Clear बात है? चलिए तो आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो x है हमारा वो काय से बिलोंग करेगा, x belong करेगा इस कैपिटल X से, है ना, और जो y है वो आपका बिलोंग करेगा इस कैपिटल Y से। तो इस g function के लिए y हो जाएगा आपका डोमेन, है ना, और x हो जाएगा आपका कोडोमेन, या हम बोले उसको रेंज, है ना। इसके लिए क्या बन जाएगा, रेंज बन जाएगा। चलो इतनी बात समझ में आ गई। अब एक और बात समझते हैं, वो क्या कि हमने देखा था कि ये हमारा जो फंक्शन था fx, ठीक है, अभी मैं उसको f ही लिख देता हूँ, है ना। जो फंक्शन है f, इसका इन्वर्स क्या होगा, f inverse बना, है ना, उसको हमने f inverse बोला या g बोल दिया फंक्शन को, ठीक है। यहाँ तक तो बात समझ में आ गई थी। अब अगर हम इस g function का वापस से क्या निकालें, वापस से इन्वर्स कर दें तो क्या मिलेगा। तो देखो अगर इस g का मैं इन्वर्स निकालता हूँ, g inverse, ठीक है, तो क्या मिलेगा आप देखो। तो g inverse का g क्या है आपका, g मतलब f inverse, तो g की जगह तो f inverse लिख दूं, और ये जो हमारा इन्वर्स है तो वो हमारा इन्वर्स बाहर आ जाएगा, है ना। तो f inverse of inverse क्या मिल जाएगा आपको, f ही मिलेगा ना, क्या बन जाएगा फंक्शन f। इसका मतलब ये हुआ कि जब हमने इस फंक्शन का इन्वर्स निकाला तो हमको ये मिला, g मिला, और हमने वापस से इसी फंक्शन का अगर इन्वर्स निकालेंगे तो वापस से क्या बन जाएगा, यही फंक्शन f हमको मिल जाएगा। मतलब पहले जब हमने इन्वर्स निकाला तो हमको जी इनवर्स मिला, मतलब एफ इनवर्स मिला जिसको हमने जी से डिनोट किया था, और वापस से इस एफ इनवर्स का हम इनवर्स निकालेंगे तो वापस हमको क्या मिल जाएगा, ये फंक्शन एफ मिल जाएगा। उसको ऐसे भी समझ सकते हो आप, जैसे कि एक फंक्शन है अपने पास में एक एक्स, ठीक है, ये क्या फंक्शन है एक्स, इसका इनवर्स निकालेंगे, इसका इनवर्स निकाला आपने तो क्या बनेगा इसका इनवर्स 1/x, या उसको मैं बोलूँ x power -1, ये तो एक ही बात होती है, ठीक है। अब इस फंक्शन का वापस से इनवर्स निकालें, क्या कर दें, इसका वापस से इनवर्स निकालें तो इनवर्स क्या हो जाएगा, देखो 1/x का इनवर्स करेंगे तो क्या होगा, वापस इसका उल्टा, मतलब x मिल जाएगा हमको। तो क्या कहने का मतलब हुआ, ये हमारा f था, इस f का इनवर्स निकाला तो हमको क्या मिला, g मिला, ठीक है, और इस g का वापस से हमने इनवर्स कर दिया तो हमको क्या मिला, वापस से फंक्शन f मिल गया। अब एक लास्ट बात और हम समझ लेते हैं, उसके बाद हम हमारे इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस पे आते हैं, ठीक है। वो क्या था, हमने देखो प्रीवियस चैप्टर में पढ़ा था ना, f inverse of f f x, इसको क्या लिखेंगे हम, यही होता था हमारा जो फंक्शन है, ये क्या हो जाएगा, अगर हम ब्रैकेट हटाएंगे तो यहाँ आ जाएगा एफ एक्स, तो f inverse of f x लिख देंगे, ठीक है। ये एफ एक्स काय के बराबर था, वाई के बराबर हम पुट करते थे ना, f x is equal to क्या है आपका, वाई के इक्वल, तो एफ एक्स क्या कर देंगे हम, वाई पुट कर देंगे, तो f inverse of y is equal to क्या होगा आपका, एक्स मिल जाएगा, ठीक है ना। क्योंकि यहाँ पे क्या करेंगे, y की वैल्यू पुट करेंगे तो हमको यहाँ पे जो रिजल्ट मिलेगा वो क्या मिलेगा आपको, x, ठीक है। और फिर अगर हम इसका उल्टा करें f of f inverse y, तो क्या हो रहा था, हमने किया था ना f, इस f inverse y की जगह क्या लिख सकते हैं, इस तरीके से लिख सकते हैं, ये ओ हट जाएगा हमारा f inverse y, और ये f inverse y क्या है, हो जाएगा आपका x हो जाएगा। इस फंक्शन का इनवर्स निकालेंगे तो क्या होगा, इस फंक्शन का इनवर्स, ये f इधर जाएगा तो f inverse y हो गया, ये is equal to हो गया आपका x के बराबर, ठीक है ना। इसका अगर हम इनवर्स निकालते हैं तो ये मिलता है हमको। तो यहाँ पे क्या करेंगे आप, f inverse y की जगह x put कर देंगे। अब ये फंक्शन हो गया f x, f x क्या है, is equal to Y है। बात समझ में आ रही है आपको दोनों जगह? देखो यहाँ पे क्या हुआ, f inverse Y है, ये काय के इक्वल है, x के, तो हमको क्या मिला x, और यहाँ पे f of x is equal to क्या हो गया, y, ठीक है। अगर इसमें कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है तो आप चैप्टर 1 का पहले वीडियो देख के और समझ सकते हैं, ठीक है। अभी इसका कुछ बहुत ज़्यादा काम नहीं है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा इसका आइडिया होना ज़रूरी था बच्चों। तो अब हम आते हैं अपने मुद्दे पे, है ना। तो हमारा मुद्दा क्या है कि हमने पढ़ा था अभी साइन फंक्शन Function sine such that R2 -1 to 1। ये हमने पहला हमारा साइन फंक्शन पढ़ा था। अब सबसे पहले हम इसका इन्वर्स फाइंड आउट करते हैं, है ना, क्योंकि अब हमारी बात क्या हुई थी, हमारी बात ये हुई थी कि जितने भी हमारे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन हैं, अगर उनके डोमेन को या डोमेन या रेंज को हम रेस्ट्रिक्ट कर दें तो हमको क्या मिलेगा, साइन इन्वर्स मिल जाएगा। अब हमको वो समझना है। तो देखो यहाँ पे हमारे पास में डोमेन है सेट ऑफ रियल नंबर्स, मतलब आर जो हमारे पास में डोमेन है वो क्या है, पूरा रियल नंबर्स है। अब इसको हम रेस्ट्रिक्ट करते हैं, ठीक है। तो रेस्ट्रिक्ट किस तरीके से करते हैं, तो मैं इसके डोमेन को रेस्ट्रिक्ट कर देता हूँ, है ना। डोमेन को क्या करते हैं हम, रेस्ट्रिक्ट कर देते हैं। कहाँ रेस्ट्रिक्ट कर देते हैं उसको, कहाँ से कहाँ तक लिमिट कर देते हैं। तो अगर हम इसके डोमेन को रेस्ट्रिक्ट कर दें -π/2 से +π/2 तक, तो हमको मिलेगा रेंज -1 to 1। देखो रेंज में कोई चेंज नहीं आएगा, रेंज आपका एज it is रहेगा जो रेंज यहाँ पर था, ठीक है। सिर्फ हमको रेस्ट्रिक्ट क्या कर देना है, डोमेन को रेस्ट्रिक्ट कर देना है। तो डोमेन को अगर हम रेस्ट्रिक्ट कर रहे हैं -π/2 से π/2 तक, तो हमको क्या मिलता है, रेंज मिलता है -1 से +1। अब सबसे पहला जो क्वेश्चन आपके दिमाग में भी चल रहा होगा वो यही होगा ना कि सर ये -π/2 से +π/2 क्यों लिखा, कैसे आया। बिल्कुल सही है, पूछना चाहिए क्यों हुआ, सोचो क्यों हुआ। देखो तो इसको समझने के लिए मैं पहले क्या करता हूँ, साइन वेव ड्रॉ कर लेते हैं। साइन वेव क्या थी हमारी, इस तरीके से साइन वेव होती है, ये वेव फॉर्म है, ये हो गई हमारी एक्स एक्सिस, इधर हम लिख देते हैं एक्स डैश, यहाँ हमने मार्क कर लिया 0, ठीक है। अब यहाँ रियल नंबर्स हम लिख रहे हैं तो हम x की वैल्यू क्या पुट करते थे, ऐसे ही पुट करते थे ना, x is equal to 0 degree पे कितना है, x 30 degree पे क्या है वैल्यू, x 60 degree पे क्या है, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, 0, 30, 60, ये सब वैल्यूज हमको यहाँ लिख देनी है। तो उसी को हम पाई के फॉर्म में भी लिख दें, एक ही बात है। मतलब देखो 0 लिखूँ, अगली वैल्यू आपकी क्या होगी, 30 डिग्री होगी, तो सपोज मैंने यहाँ 30 डिग्री लिखा है ना, फिर क्या मिलता है अपने को 45 होता है, थोड़ा छोटा लिख रहा हूँ मैं, है ना। फिर उसके बाद में क्या होगा आपका 45 के बाद में 60, फिर ये होगा आपका 90, थोड़ा सा बड़ा लिख दिया मैंने क्योंकि मैं आपको कुछ समझाना चाह रहा हूँ। अगर इसी को मैं पाई के फॉर्म में लिखूँ तो क्या होगा, 90 को हम π/2 लिखेंगे, ये होगा आपका π/6, π/4, π/3, ठीक। तो अभी उस पर मैं अभी जाता नहीं हूँ, फिर आगे हम बढ़ेंगे तो यहाँ आ जाएगा हमारा पाई, ठीक। फिर इसको थोड़ा सा और एक्सटेंड कर देते हैं हम, तो यहाँ आ जाएगा आपका 3π/2, मतलब 270 डिग्री।
इसके इधर आते हैं तो यहाँ आपको मिलेगा, यहाँ बना देता हूँ मैं -π/2, फिर इधर मिलेगा आपको -पाई। ये हो गई अपनी एक्स एक्सिस। फिर यहाँ पे हम बना देते हैं हमारी वाई एक्सिस, यही होगी हमारी वाई एक्सिस। ये ऊपर होगा आपका वाई और नीचे हो जाएगा वाई डैश, है ना। यहाँ पे हम मार्क कर देते हैं, सपोज ये +1 कर दिया, इधर मैंने कर दिया -1, और भी नंबर हो जाएंगे, इधर 2 हो जाएगा, इधर -2 हो जाएगा। वाई एक्सिस पे हमारे नंबर्स होंगे। अब देखिए ऑलरेडी 11th में हमने इसकी वेवफॉर्म ड्रॉ करना सीखी थी, फिर भी उस पर एक थोड़े से हम नज़र डाल लेते हैं। क्या हमने देखा था, देखो हम अगर वैल्यूज़ रखते हैं, ये हमारे पास एक कोई फंक्शन है साइन थीटा, है ना। थीटा की जगह हमने क्या लिखा है यहाँ पे, एक्स ले लेते हैं। साइन एक्स की वैल्यू कुछ रखते जाना है, तो हमको क्या मिलेगा यहाँ पे, वाई मिल जाएगा, ठीक है। जैसे ये हमारे पास में क्या हो गया, हम यहाँ एक्स रखते हैं, एक्स अगर हमने रखा 0 डिग्री तो साइन 0 कितना होता है, 0 होगा, ठीक है। फिर हमने क्या रखा, साइन की value x is equal to 30 degree रखी, तो साइन कितना मिलेगा हमको, हमको साइन मिलेगा 1/2, यही होता है। साइन 30 कितना होता है, 1/2। फिर हमने रखा साइन 45, तो क्या मिलेगा आपको, साइन 45 मिलेगा 1/√2। फिर साइन 60 क्या मिलेगा, √3/2। फिर साइन 90 कितना होगा, 1। इस तरीके से सारी वैल्यूज़ हम रखते जाएंगे, है ना। तो हमको यहाँ पे x और y मिलता जाएगा। तो आप देखो अगर इससे हम यहाँ पे ग्राफ प्लॉट करें तो क्या बनेगा, देखो साइन 0 पे 0, ये कोऑर्डिनेट हो गए आपके 0 और 0, ठीक है। फिर क्या मिल रहा है, साइन 30 पे कितना मिल रहा है, 1/2 अप्रोक्स, यहाँ का ही पॉइंट आएगा आपका, ठीक। ये क्या होगा इसके कोऑर्डिनेट, तो हमने यहाँ पे रखा 30 डिग्री पे 30 डिग्री पे कितना मिल रहा है, 1/2, तो y की वैल्यू हो गई आपकी 1/2। अभी इसको मैंने पाई के फॉर्म में नहीं लिखा, सिर्फ 30 समझाने के लिए लिख दिया, ठीक है। साइन 45 क्या होगा, 1/√2, समथिंग कहाँ होगा इसका, यहाँ का ही वैल्यू मिलेगी, है ना, थोड़ी सी नीचे इधर। फिर साइन 60 कहाँ होगा आपका, √3/2, थोड़ा सा इसके ऊपर वैल्यू मिलेगी। फिर साइन 90 कहाँ मिलेगा, साइन 90 क्या मिल रहा है, 1, तो वो कहाँ आएगा आपका, यहाँ आ जाएगा, है ना। फिर उसके बाद में साइन 80, साइन पाई मतलब 180 कितना होगा, 0 होगा। तो देखो वेवफॉर्म इस तरीके से बनेगी ना हमारी। इसको फ्री हैंड से अगर मैं ड्रॉ करता हूँ तो वेवफॉर्म क्या बन रही है आपकी, इस तरीके से वेवफॉर्म बन रही है। फिर उसी तरीके से हम और वैल्यूज़ लेंगे तो ये वैल्यू आपकी इस तरीके से जाएगी, है ना, -1 से चली जाएगी। फिर हम इधर अगर वैल्यू लेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, ये नेगेटिव आपको मिलेगा, पाई बाई 2 पे कितना मिलेगा, -1, इधर 3 पाई बाई 2 पे क्या मिल रहा है, -1। बात समझ में आ रही है? तो ये हमारी वेवफॉर्म इस तरीके से ड्रॉ हो रही थी, है ना। अगर इसको और डिटेल में आप समझना चाहते हैं तो जो 11th में हमने वेवफॉर्म ड्रॉ करी थी उसका वीडियो आप एक बार देख लीजिएगा, तो आपको ये और अच्छे से समझ में आ जाएगा। अभी तो सिर्फ मैंने मोटे तौर पे आपको समझा दिया है, ठीक है। अगर समझ में आ गया तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं भी आया तो एक बार आप उसमें से आप देख लेंगे तो आपको ये वहाँ बहुत डिटेल में समझ में आ जाएगा। चलिए, तो देखो यहाँ पे हम जो है ये हमारी बन गई है साइन वेवफॉर्म, ठीक। अब बात ये आती है कि हमने यहाँ पे जो हमारा डोमेन था उसको क्यों रेस्ट्रिक्ट किया -π/2 से π/2। तो आप देखिए यहाँ पे जब हमारा साइन फंक्शन are था, मतलब हम क्या कर रहे थे, जब भी डोमेन कोई भी रियल नंबर रख रहे थे हमको रेंज में क्या मिल रहा था, रेंज में जो y मिल रहा था वो क्या था, वो आपका y ऐसा कह सकते हैं ना -1 से ग्रेटर था, ग्रेटर देन और equal to -1 and less than और इक्वल टू 1, मतलब -1 और 1 के बीच में नंबर था, इंक्लूडिंग -1 एंड 1, है ना, क्योंकि यहाँ पे क्या है स्क्वायर ब्रैकेट पहले डिस्कस कर चुके हैं हम ये, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि हमारा जो r कुछ भी रखें हमको क्या मिलना है, रेंज में हमेशा -1 से 1 के बीच में ही मिलना है। तो -1 कहाँ है, ये रहा, और +1 कहाँ है, ये है। तो हमको क्या करना है, इस रेंज को ऐसे रेस्ट्रिक्ट कर देना है कि हमारी जो वेवफॉर्म है वो -1 से 1 के बीच में ही हमको रेंज दे, ठीक है। देखो अब आप यहाँ पे देखो कि क्यों हमने -π/2 से π/2 लिया है। तो देखो -1 कहाँ है, यहाँ है, उसको हल्का सा हम ऐसे ड्रॉ कर देते हैं, ओके। और +1 कहाँ है, यहाँ है, इसको भी हम ऐसे ड्रॉ कर देते हैं, ठीक है। अब देखो आप अपनी वेवफॉर्म में कुछ दिखाई दे रहा है आपको, आपको दिखाई दे रहा होगा कि ये -1 है और ये +1 यहाँ मिल रहा है। इसका मतलब ये है कि यहाँ से यहाँ तक, ये जो ब्लू कलर से मैं इसको मार्क कर रहा हूँ, यहाँ से यहाँ तक हमने क्या करा है, अपनी रेंज को रेस्ट्रिक्ट किया है सिर्फ इतने फंक्शन के लिए, इतनी देर के लिए। तो इसमें क्या हो रहा है, हमारा फंक्शन 1 1 और ऑन टू बन जाएगा, ठीक है। तो इसलिए हम क्या करते हैं, इसको रेस्ट्रिक्ट कर देते हैं। जब हम इसको माइनस, अब ये जो वैल्यू थी अपनी कहाँ मिल रही, कहाँ से मिल रही थी, -π/2 है, है ना। डोमेन में हमने क्या पुट किया था, x की वैल्यू -π/2 की थी, तब हमको क्या मिला था, 1 मिला था ना। कि जब हम π/2 put कर रहे हैं तो y कितना मिल रहा है, -1 मिल रहा है, ठीक है। और यहाँ पे क्या पुट कर रहे हैं हम, +π/2 put कर रहे हैं तो हमको मिल रहा है y में +1।
तो इसलिए हम क्या करते हैं, इसको -π/2 से π/2 तक क्या कर रहे हैं, रेस्ट्रिक्ट कर दे रहे हैं। तो इसलिए हमारा साइन को हमने रेस्ट्रिक्ट किया -π/2 से π/2 और हमको मिल रहा है रेंज में -1 से 1। अब ये बात तो समझ में आ गई। अब क्वेश्चन ये उठता है कि सर और भी बहुत सारी वेवफॉर्म ऐसी होंगी जिसको कि हम अगर वहाँ तक रेस्ट्रिक्ट करें तो -1 से 1 मिल जाएगा। बिल्कुल सही है, ऐसी और भी हम जो है रेस्ट्रिक्शन लगा सकते हैं। तो वो रेस्ट्रिक्शन क्या क्या और हो सकती है, तो ये भी हो सकता है कि हम क्या करें, इसके इधर की अगर बात करें तो -3 π/2 से -π/2 इसको रेस्ट्रिक्ट कर दें तो भी आप देखोगे आपको क्या मिलेगा, -1 से 1 मिलेगा। या फिर देखो -π/2 से π/2 तो हमने रख ही दिया है, इसके अलावा दूसरी वैल्यू क्या रख सकते हैं हम, +π/2 से 3 π/2 रख दें। आप देखिए ये यहाँ पर इतना, इसको भी अगर आप देखोगे तो ये भी क्या होगा, ये भी हमारा जो है अगर हम यहाँ से यहाँ तक रेस्ट्रिक्ट कर दें तो हमको रेंज में क्या मिलेगा, 1 से लेके -1 मिल जाएगा, है ना। तो इसको भी हम रख सकते हैं। तो हम क्या रख सकते हैं, π/2 से -3 π/2। याद रखना स्क्वायर ब्रैकेट में लगाना है क्योंकि हमको इन दोनों को इंक्लूड करना है। तो ऐसे हम आगे तक और भी वैल्यूज़ रख सकते हैं जिसमें इसको रेस्ट्रिक्ट किया जा सकता है, और इधर भी हम माइनस में इस तरीके से इसको रेस्ट्रिक्ट कर देंगे। तो कहने का मतलब ये कि बहुत सारी वैल्यूज़ के लिए बहुत हम इसमें रेस्ट्रिक्शन ऐसे पार्ट्स में लगा सकते हैं, है ना। अब हमने क्या करना है, देखो जो हमने जो -π/2 plus π/2 क्यों लिया है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, सॉरी अब लिया तो हमने क्या है, सब में कुछ भी ले सकते थे, है ना। हम -π/2 जब π/2 को लेंगे, इसको यहाँ पे माइनस लिखिएगा, ये माइनस लगाना भूल गए ना, -π/2 से -1 लिखा था। तो जो -π/2 से प्लस π/2 हम रख रहे हैं, इसको हम बोलेंगे प्रिंसिपल वैल्यू, है ना। अभी जब हम साइन इनवर्स लिखेंगे तो वहाँ पे इसको हम बोलेंगे प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच, ठीक है। तो हमारे लिए क्या हो जाएगा, एक प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच हो जाएगा। तो हमने बोला साइन इनवर्स अगर हम इतने समय के लिए इसको रेस्ट्रिक्ट कर दें तो ये फंक्शन क्या बन जाएगा आपका 1 1 एन और ऑन 2, ठीक है ना। तो हम बोल सकते हैं कि then function becomes, या हम बोले then sine function becomes 1 1 and onto, 1 1 and onto। हम बोल सकते हैं फंक्शन क्या बन जाएगा आपका 1 1 और ऑन टू बन जाएगा। और अगर ये फंक्शन 1 1 ऑन टू हो गया तो फिर हम इसका इनवर्स फाइंड आउट कर सकते हैं। तो अब इसका इनवर्स क्या लिख देंगे हम, तो फंक्शन का इनवर्स बन जाएगा, साइन का इनवर्स क्या हो जाएगा, साइन इनवर्स, यहाँ पे साइन फंक्शन है, अब क्या हो जाएगा उसका इनवर्स। तो साइन इनवर्स सच that, किस तरीके से, अभी आपको बताया था कि जो पहले हमारा डोमेन था वो तो अब आ जाएगा रेंज में, और जो रेंज थी वो कहाँ जाएगा, डोमेन में। इनवर्स में यही पढ़ा था ना हमने, f such that x to y तो क्या हो जाता था, जी फंक्शन क्या बन जाता था, y to x। तो अब हम क्या करेंगे यहाँ पे साइन इनवर्स में क्या कर देंगे, जो हमारा यहाँ रेंज था वो अब कहाँ आ जाएगा, आपका डोमेन बन जाएगा -1 to 1 square bracket, और जो अब हमारी रेंज मिलेगी वो क्या मिलेगी, जो पहले डोमेन था -π/2 से +π/2। अब ये जो हमारा इनवर्स फंक्शन है इसको हम बोलेंगे, या ये जो हमने ब्रांच ली हुई है इस ब्रांच को हम बोलेंगे प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच। क्या होगी आपकी ये, तो प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच। तो ये बन गया आपका साइन इनवर्स। अब बात आती है कि इसका ग्राफ कैसे बनेगा। तो देखो इसका ग्राफ बनाने का बहुत ही सिंपल सा तरीका है। क्या मेथड है सिंपल सा? तो सिंपल सा मेथड ऐसा है कि अभी तक हमने क्या करा था, जब ये वाला ग्राफ बनाया था तो जैसे हमने वैल्यू ली थी ना ए बी, मतलब आप उसको ऐसे लिख दो एक्स वाई लिया था हमने, एक्स वाई, ठीक है। अब हमको क्या करना है, इसकी वैल्यू को पलट देना है, मतलब अब हम क्या रखेंगे, वाई और एक्स रख देंगे। उसको ऐसे समझ लीजिए, अगर हम मान लो यहाँ पे हमारे पास में ये क्या है, इसको मैंने ए लिखा और तो बी कितना मिला अपने को, 1 मिला। तो अब हम क्या करेंगे, जब इनवर्स बनाएंगे तो इनवर्स के लिए हम क्या लिखेंगे उसको बी ए, मतलब एक्स एक्सिस पे हम बी लिख देंगे और वाई एक्सिस पे हम क्या लिखेंगे ए, मतलब बी कितना हो जाएगा आपके यहाँ पे था 1, तो ये हो जाएगा 1 और कोऑर्डिनेट अपने को मिल जाएंगे 1 और π/2। बात समझ में आ रही है? यहाँ पे π/2 और 1 था तो अब क्या बन जाएगा 1 और π/2। बस इनकी वैल्यू को ऐसे देना, पलट देना है, ठीक है। तो पलट देंगे तो हमको क्या मिल जाएगा, साइन इनवर्स हमको मिल जाएगा। चलिए अब हम साइन इनवर्स को ड्रॉ करते हैं। यह वेवफॉर्म बनाई थी, काई के लिए बनाई थी हमने, साइन एक्स के लिए बनाई थी, ठीक है। y is equal to क्या था अपने पास में, साइन एक्स के लिए हमने ये वेवफॉर्म ड्रॉ करी थी। अब हम इनवर्स के लिए बनाते हैं, ठीक है। अब इनवर्स के लिए क्या कर देंगे हम, जो हमारी वेवफॉर्म है तो जो एक्स एक्सिस थी वो अब कहाँ आ जाएगी आपकी, उठ के वाई एक्सिस पे आ जाएगी, और जो हमारा वाई एक्सिस था वो उठ के अब आ जाएगा एक्स एक्सिस पे। किस तरीके से, देखो ये जो वैल्यू हमने रखी थी ना 0, π/2, pi, 3 π/2, ये कहाँ रखी थी हमने, एक्स एक्सिस पे। अब उसको हमको लिख देना है वाई एक्सिस पे, तो ये हम लिख देते हैं 0, ये हो गया आपका π/2, फिर चले पाई, फिर 3 π/2, फिर 2 पाई, है ना, और नीचे आ जाते हैं तो -π/2, फिर माइनस पाई, फिर -3 π/2 और -2 पाई एंड सो ऑन।
और एक्स एक्सिस पे क्या रखेंगे, जो पहले हमने वाई एक्सिस पे रखा था 1 2 रखे थे ना, तो हम यहाँ लिख देते हैं ये हो गया हमारा 1 और इधर हो जाएगा -1। ठीक है, अब वैल्यू पलट देते हैं तो वेव फॉर्म कैसी बनेगी हमारी। अब वेव फॉर्म हम बनाते हैं इसकी, तो देखो क्या था, सबसे पहला हमारा मिला था ना 0 0, क्या थे कोऑर्डिनेट 0 0, तो ये तो पलट देंगे तो भी क्या रहेगा आपका 0 0 रहेंगे। ठीक है, फिर उसके बाद में देखो साइन पाई बाई 2 पे क्या मिल रहा था हमको, 1 मिल रहा था, तो अब उसको पलट देंगे तो क्या हो जाएगा, 1 रखेंगे तो पाई बाई 2 मिलेगा, मतलब एक्स एक्सिस पे आप 1 रखेंगे तो क्या मिलेगा आपको, ये पाई बाई 2। ठीक है ना, एक्स पे 1 रखा हमने तो क्या मिला, वाई पे हमको पाई बाई 2 मिल गया, तो कोऑर्डिनेट हो गए आपके 1 पाई बाई 2 हुआ ना, यहाँ पाई बाई 2 और 1 था, इधर हो गया 1 और पाई बाई 2। फिर उसके बाद में जब हम साइन की वैल्यू 0 रखेंगे, साइन इनवर्स 0 रखेंगे तो हमको क्या मिलेगा, यहाँ पे पाई मिल जाएगा। तो इस तरीके से हम जो वेव फॉर्म ड्रॉ करेंगे तो यहाँ ऐसी वेव फॉर्म हमारी बन जाएगी, इस तरीके से वेव फॉर्म ड्रॉ होगी हमारी। ठीक है, तो ये बन गया हमारा वेव फॉर्म, काय की बन गई है, y is equal to sine inverse x की। अब देखिए हमने हमारा साइन इनवर्स को कैसे डिफाइन किया था, ऐसे ही किया था ना, साइन इनवर्स सच that हमने कहा था -1 से +1, तो हमको मिल रहा था -पाई बाई 2 से प्लस पाई बाई 2। ठीक है, तो अब यहाँ पे देखिए हमने रखा -1 से +1 है ना, तो इस पे रखते हैं तो क्या मिलता है हमारे, ये -1 यहाँ आता है, तो -1 से हम चलते हैं +1 तक, तो देखिए रेंज क्या मिलेगी आपको, -पाई बाई 2 से ये प्लस पाई बाई 2 तक मिल रही है इतना, ये माइनस पाई बाई 2 से प्लस पाई बाई 2 तक हमको रेंज यहाँ पे मिल रही है। तो ये जो रेंज होगी ना, इसको हम बोलेंगे प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच। क्या बोलेंगे इसको हम, प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच। ठीक है, तो ये साइन फंक्शन था, इसका जो हमने साइन इनवर्स निकाला, तो ये जो हमारी रेंज, ये जो हमारी ब्रांच होगी, इसको बोलते हैं हम प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच। तो आपको इसको साइन इनवर्स में शो करना है। अब बच्चों एक बात और आती है, वो क्या कि इसे हमने ये साइन इनवर्स लिया, अगर हम कुछ और ब्रांच लेते हैं तो इसको इस तरीके से लिख देते हैं। कैसे लिख देते हैं कि साइन इनवर्स -1 to 1, है ना। और अगर आप कुछ और ब्रांच लेते हैं, सपोज हम ले लेते हैं ब्रांच पाई बाई 2 से -3 पाई बाई 2, है ना। अगर हम साइन फंक्शन में क्या लेते हैं, अगर हम यहाँ पे ले लेते हैं sine such that pi by 2 से 3 पाई बाई 2, ओके, और हमारी रेंज मिलती -1 से +1, तो इसके लिए हमारा इन्वर्स क्या बनता, इसके लिए इन्वर्स ये लिखते, ये साइन फंक्शन होता। अब मैं यहाँ पे हमने क्या करा, इसका रेस्ट्रिक्शन कुछ चेंज कर दिया, दूसरी ब्रांच ले ली, पाई बाई 2 और माइनस पाई बाई 2 ना लेते हुए हमने पाई बाई 2 से 3 पाई बाई 2 ले लिया। तो उस केस में आपका इन्वर्स क्या होगा, तो हो जाएगा -1 to 1, और ये जो आपका रेंज है वो हो जाएगी पाई बाई 2 और 3 पाई बाई 2 के बीच में, ठीक है। तो जो भी आपका यहाँ रेस्ट्रिक्शन होगा डोमेन का, वही आपका यहाँ पे इन्वर्स में रेंज बन जाएगा। अब बच्चों इसमें हम एक चीज़ और देखते हैं कि अगर ये जो दोनों ग्राफ हैं, ठीक है, y is equal to sine x का जो ग्राफ हमने बनाया था ये, और y is equal to sine inverse x, ठीक है, ये दोनों ग्राफ को अगर हम एक ही ग्राफ पे बनाएं तो ये ग्राफ किस तरीके से दिखाई देगा। अब देखिए बच्चों, अगर हम इन दोनों ग्राफ को एक ही ग्राफ पे ड्रॉ करते हैं तो ये ग्राफ आपको इस तरीके से दिखाई देगा, है ना। ये तो हो गई हमारी साइन वेव, इस तरीके से ये हमारी जा रही है साइन वेव, ठीक है। उसके बाद में ये जो हमने ऊपर ड्रॉ करी हुई है ये हो गई है आपकी साइन इनवर्स वेव, है ना, ये इस तरीके से जा रही है, ये हमारी साइन इनवर्स है। क्या है, y is equal to sine inverse x है। और ये जो है हमारी कौन सी वेव फॉर्म है, तो ये है अपनी y is equal to sine x, जो ब्लैक से हमने ड्रॉ की है। अब आप देखो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि ये दोनों एक दूसरे की मिरर इमेज बनते हैं, है ना। तो ये जो ओरिजिनल साइन वेव है उसका अगर हम इन्वर्स करेंगे तो हमको एक मिरर इमेज मिल जाएगी at y is equal to x। अब हमारा जो नेक्स्ट फंक्शन है वो है कोस, है ना। क्या था, cos such that r to -1 to 1, ये हमारे पास में कोस फंक्शन दिया हुआ था। अब इसका इन्वर्स अगर हमको करना है तो मतलब पहले फंक्शन को क्या करना पड़ेगा, 1 1 और ऑन टू बनाना पड़ेगा। तो 1 1 और ऑन टू के लिए क्या करना पड़ेगा हमको, इसकी जो डोमेन है उसको रेस्ट्रिक्ट करना पड़ेगा। तो अब कहाँ तक हम इसको रेस्ट्रिक्ट करें, तो देखो अगर हम इसकी डोमेन को रियल नंबर की बजाय उसको हम रेस्ट्रिक्ट कर दें 0 टू पाई, कहाँ तक रेस्ट्रिक्ट कर दें, सिर्फ 0 से लेके पाई तक के लिए अगर रेस्ट्रिक्ट करें तो ये हमारा फंक्शन 1 1 बन जाएगा और रेंज मिलेगा आपका -1 से +1। रेंज में कोई चेंज नहीं आएगा, सब फंक्शन में आप ध्यान रखिएगा रेंज हमको यही मिलना है जो रेंज गिवन है। तो रेंज कितना मिलेगा आपका, -1 से 1 मिल जाएगा।
ठीक है, अब इसके अलावा और भी हम ब्रांचेस रख सकते हैं। क्या रख सकते हैं, रेस्ट्रिक्शन और भी लगा सकते हैं। कैसे लगा सकते हैं, हम चाहें तो रख दें माइनस पाई से 0, या फिर रख दें -2 पाई से माइनस पाई तक, ठीक, या हम रख दें ये 0 से पाई तो हमने रखा ही है, और भी रख सकते हैं पाई से 2 पाई, है ना, ये ब्रांच भी ले सकते हैं, या 2 पाई से हम 3 पाई ले सकते हैं। ऐसे करके हम और भी बहुत सारी ब्रांचेस ले सकते हैं, लेकिन हम इसी ब्रांच को कंसिडर करके अभी चलेंगे। ठीक है, अब बात आती है कि अगर ये हम फंक्शन ले लेते हैं, ये इसको यहाँ पे हमने रेस्ट्रिक्ट कर दिया, तो अब इसका इन्वर्स क्या बनेगा? तो देखो इसका इन्वर्स क्या बन जाएगा, कोस इन्वर्स। और जैसा हमने बोला था कोस इन्वर्स में क्या होगा, जो ये कोस फंक्शन का रेंज है वो अब क्या बन जाएगा हमारा, वो डोमेन बन जाएगा। तो -1 से 1 आ गया। और जो अब यहाँ पे हमारे पास में पहले डोमेन था वो अब क्या बन जाएगा, हमारी रेंज बन जाएगा। तो ये हो गया 0 to पाई। अब देखो अगर इसी तरीके से हम कोई और दूसरा फंक्शन ले लेते हैं, मतलब फंक्शन ये लेते हैं, अगर हम कोई और ब्रांच ले लेते हैं, जैसे सपोज हमने ले लिया पाई से 2 पाई, है ना, और उसको रेंज क्या मिलेगी आपको, -1 से 1 ही मिलेगी रेंज। तो अगर इसका इन्वर्स फाइंड आउट करना होता तो क्या मिलता, कोस इन्वर्स आपका जो रेंज था वो बन जाएगा डोमेन, और जो डोमेन था वो बन जाएगा आपका पाई से 2 पाई। तो जो भी ब्रांच लोगे वो अब क्या बन जाएगा आपका रेंज बन जाएगा। ठीक है, तो हमारे लिए तो सिर्फ यही काम का है, और इसको हम बोलते हैं principal value branch, principal value branch. तो बच्चों अब बात आती है हमारी वेवफॉर्म्स की। तो यहाँ पर देखिए हमने दोनों वेवफॉर्म्स ड्रॉ की हुई है, y is equal to cos x और y is equal to cos inverse x। अब y is equal to cos x की वेवफॉर्म हम ऑलरेडी पहले बना चुके हैं क्लास 11th में, है ना। वो किस तरीके से बनती है, तो वेवफॉर्म्स ऐसी होंगी जो आपकी क्या होगी, 0 पे तो उसकी वैल्यू 1 होगी, है ना। cos 0 की वैल्यू कितनी होती है, 1 होती है। cos pi/2 की वैल्यू कितनी होती है, 0 होती है। फिर उसके बाद में cos पाई की वैल्यू कितनी होगी, -1 होगी। तो इस तरीके से हमने वेवफॉर्म यहाँ पे ड्रॉ की हुई है। तो ये तो सिंपल हमारी हो गई y is equal to cos x की वेवफॉर्म। अब इसका इन्वर्स करना है तो क्या करेंगे, जैसा हमने पहले किया था साइन के केस में, ए बी को बी एफ कर देना है, है ना, कोऑर्डिनेट्स को इंटरचेंज कर देना है। तो अब हमको क्या बन जाएगा, हमको मिल जाएगा cos inverse. तो देखिए अब क्या करा हमने, तो अगर हम cos inverse की वैल्यू कितनी रखते हैं, 1 लिखते हैं, तो हमको क्या मिलेगा यहाँ पे, यहाँ पर मिल जाएगा आपको 0। ठीक है, अगर हम cos inverse की वैल्यू 0 रखते हैं तो हमको मिलेगा π/2। फिर अगर हम cos inverse की वैल्यू -1 पुट करते हैं तो हमको मिलता है पाई, है ना। उसी तरीके से हम नेगेटिव में पुट कर देंगे। तो आप देखो इस तरीके से हमारी वेवफॉर्म बनेगी।
अब बात ये आती है कि हमने ये जो ब्रांच है यही क्यों ली थी, है ना, -1 से 1, या इसी ब्रांच को हम प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच क्यों बोलते हैं। तो देखो कहाँ से कहाँ तक हमारी -1 से 1 आ रहा है ना, यहाँ पे हमने यही ब्रांच क्यों सिलेक्ट की। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा दिमाग में यही होता है कि ये 0 to pi, pi to pi, 3 pi से 2 pi से 3 पाई, यही क्यों लिया, कुछ और क्यों नहीं लिया, है ना, जैसे हमने साइन के केस में देखा था। तो आप देखो यहाँ पर 0 से लेके पाई तक, ये 0 है और ये पाई है। आप देखो 0 से पाई तक रेंज कितनी मिल रही है, 0 पे रेंज कितनी है, 1 है, है ना, और पाई पे रेंज कितनी है, -1 है। यहाँ से देखिएगा ध्यान से, ये 0 पे आपकी रेंज थी 1, हम चले पाई बाई 2 पे पहुँचे तो रेंज आ गई 0, और पाई पे पहुँचे तो हमको रेंज मिल गई -1। तो देखो 0 से लेके पाई के बीच में सारे रियल नंबर्स हमारे 1 से -1 के बीच में यहाँ पर कवर हो जाएंगे, है ना। इसलिए हम क्या करते हैं, हमने इसको रेस्ट्रिक्ट किया 0 से लेके पाई तक। कहाँ रेस्ट्रिक्ट किया, 0 से पाई तक रेस्ट्रिक्ट किया। x की वैल्यू 0 से पाई रखी तो y क्या मिल रहा है आपको, 1 से -1 के बीच में सारे रियल नंबर्स, सारे नंबर्स मिल जाएंगे। तो इसलिए हमने डोमेन में रखा था 0 टू पाई और रेंज में हमको मिल रहा था -1 से 1। अब जब इसका इन्वर्स निकाल रहे हैं तो देखिए इन्वर्स में क्या हो रहा है, हम यहाँ पर पुट कर रहे हैं -1 से 1, तो हमको रेंज क्या मिल रही है, 0 टू पाई। देखिए हम जैसे -1 से यहाँ है ना -1, यहाँ से हम पुट कर रहे हैं +1 तक, तो कितना मिल रहा है, ये हम -1 और ये +1, ठीक है। तो आपको क्या मिल रहा है, 0 से लेके पाई मिल रहा है, यहाँ पे वैल्यू कितनी है, 0 है, और ये आपका कितना हो गया, पाई हो गया, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है, जब हम यहाँ पर 0 से पाई रख रहे थे तो रेंज क्या था, -1 से 1। अब हमारे लिए उल्टा हो गया, यहाँ पे क्या हो गया, जो पहले रेंज था वो अब डोमेन बन गया, ये अब क्या बन गया अपने लिए डोमेन, और ये बन जाएगी आपकी रेंज। तो अब ये कॉस था उसका इन्वर्स बनाया तो ये ग्राफ हमारा इस तरीके से बनेगा। और ये जो ब्रांच होगी आपकी, इस ब्रांच को हम बोलेंगे principal value branch, principal value branch. कौन सी होगी प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच, 0 से लेके पाई तक। नेक्स्ट हमारा फंक्शन है कोसेक, ठीक है। अब कोसेक फंक्शन क्या था हमारा, तो हमने देखा था cosec such that r minus x, x is equal to n pi, x such that x is equal to n pi where n belongs to z। और रेंज क्या मिल रहा था आपको, r minus open bracket में -1 से 1, ठीक है। क्या मतलब था इसका, तो इसका मतलब ये था कि कोसेक में सारे रियल नंबर प्रेजेंट होंगे, है ना, एक्सेप्ट कौन से, इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ पाई को छोड़ के। तो इसका मतलब ये है कि जो हमारा डोमेन है वो कह रहा है not defined for, वो काई के लिए डिफाइंड नहीं है, तो आप उसको ऐसे लिख सकते हो not defined for integral multiple of pi, है ना, इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ पाई के लिए डिफाइंड नहीं है। कैसे? जैसे कि देखो पाई के लिए डिफाइंड नहीं है, अगर n की वैल्यू 1 रखे तो, फिर n की वैल्यू 2 रखेंगे तो 2 पाई के लिए डिफाइंड नहीं है, 3 पाई के लिए डिफाइंड नहीं है, और अगर n की वैल्यू 0 रखेंगे तो 0 के लिए भी ये डिफाइंड नहीं होगा, फिर n की वैल्यू -1 रखेंगे तो माइनस पाई के लिए भी ये डिफाइंड नहीं होगा। तो इस तरीके से इन नंबर्स के लिए ये पाई इस नंबर्स के लिए हमारा डोमेन डिफाइंड नहीं है, या हम बोले डोमेन में ये नंबर्स प्रेजेंट नहीं होंगे, मतलब 0 नहीं होगा, पाई मतलब 180 डिग्री नहीं होगा, है ना, फिर उसके बाद में 360 नहीं होगा, तो ये सारे नंबर्स यहाँ प्रेजेंट नहीं होंगे। अब देखते हैं रेंज। तो रेंज कैसे डिफाइंड है हमारा, r minus open interval -1 to 1। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि रेंज में सारे रियल नंबर्स प्रेजेंट होंगे एक्सेप्ट -1 और 1 के बीच के नंबर को छोड़ के। तो आप उसको ऐसे लिख सकते हो ऑल रियल नंबर्स एक्सेप्ट, काय को छोड़कर, एक्सेप्ट -1 और 1 के बीच के नंबर को छोड़कर, मतलब y की वैल्यू जो है -1 और 1 के बीच में नहीं होगी, इसके अलावा सारे नंबर्स होंगे। तो ऑल रियल नंबर्स एक्सेप्ट ये है ना, y ये नहीं होगा, इतना y इस रेंज में प्रेजेंट नहीं होगा। चलिए अब बात बढ़ाते हैं अपनी आगे। तो अब हम इस जो हमारा डोमेन है इसको रेस्ट्रिक्ट करना है, है ना। तो इसको रेस्ट्रिक्ट कहाँ से कहाँ तक करेंगे, तो हम इसको रेस्ट्रिक्ट करेंगे कोसेक सच that हम यहाँ पर ले लेंगे हमारा इंटरवल। देखो हमने जो साइन में लिया था ना, साइन में क्या लिया था आपने, तो याद करो साइन में हमने डिफाइन किया था उसको -π/2 से π/2 तक, ठीक है। तो यहाँ पे भी आप क्या डिफाइन करोगे उसको उस तरीके से ही, -π/2 से +π/2, ठीक है। और स्क्वायर ब्रैकेट लगाना मतलब क्लोज्ड इंटरवल में रखोगे। और साथ में क्या करना है, आप देखो यहाँ पर क्या प्रेजेंट नहीं है। देखो साइन के केस में क्या था, कोई कंडीशन थी क्या? नहीं था, वहाँ सारे रियल नंबर्स थे, डोमेन में वहाँ क्या प्रेजेंट था, सारे रियल नंबर प्रेजेंट थे। लेकिन यहाँ पर डोमेन में क्या है, कंडीशन है, ऑल रियल नंबर्स एक्सेप्ट इनको छोड़कर 0 पाई। तो देखो -π/2 और π/2 के बीच में कौन सा इनमें से नंबर होता है जो नहीं आता, तो हमको मालूम है 0 इसमें प्रेजेंट नहीं होगा। तो एक्सेप्ट 0 ये सारे क्या होंगे आपके डोमेन हो जाएंगे, जिसको हमने रेस्ट्रिक्ट कर दिया है।
रेंज क्या मिलेगा, तो मैंने बोला था रेंज में तो कोई चेंज आता नहीं है, जो रेंज होगी वो आपको एज it is लिख देना है, ठीक है। तो ये हो गया अपना, हमने यहाँ पे इस डोमेन को इतने के लिए रेस्ट्रिक्ट कर दिया, ठीक है। इसके अलावा कुछ और रेस्ट्रिक्शंस भी हम लगा सकते हैं। कौन से लगा सकते हैं, तो देखो हम लगा सकते थे -3 पाई बाई 2 से -पाई बाई 2 तक, ठीक है। और साथ में इसमें क्या करना पड़ता है, हमको माइनस कर देना पड़ता है, क्या, तो इसमें माइनस पाई के लिए डिफाइंड नहीं होता, समझ में रहे ना, यहाँ पे माइनस पाई नहीं आता। इसके अलावा और क्या रेस्ट्रिक्शन लगा सकते थे, हम लगा सकते थे पाई बाई 2 से, एक तो ये हो ही गया माइनस पाई बाई 2 से पाई बाई 2, एक और लगा सकते हैं हम पाई बाई 2 से क्या करते हैं हम प्लस 3 पाई बाई 2, यहाँ पे क्या माइनस करना पड़ता हमको, पाई इसमें प्रेजेंट नहीं होता। ऐसे हम और भी बहुत सारे रेस्ट्रिक्शंस लगा सकते थे, और भी ब्रांच के लिए रेस्ट्रिक्शन लगा सकते हैं। चलो तो अब बढ़ते हैं इस पे। तो अब हमारे पास में ये बन गया, हमको कोसेक मिल गया है ना, जिसका कि हमने यहाँ पे रेस्ट्रिक्शन लगा दिया। अब यहाँ रेस्ट्रिक्शन लगा दिया है तो देयरफॉर इस फंक्शन क्या बन जाएगा, therefore function becomes 1 1 and onto। Restriction लगाने पे ये फंक्शन 1 1 और ऑन टू बन जाएगा। तो अगर ये 1 1 और ऑन टू बन गया तो हम क्या कर सकते हैं, इसका इन्वर्स निकाल सकते हैं। तो इसका इन्वर्स क्या होगा आपका, तो इसका इन्वर्स हो जाएगा कोसेक इन्वर्स सच that. क्या करना है, वही जो अभी तक करते आए हैं, जो यहाँ पर रेंज थी अब क्या बन जाएगा आपका डोमेन। तो आप यहाँ पे लिख देंगे r minus open interval में -1 to 1, और रेंज क्या मिलेगा, जो पहले डोमेन था, डोमेन क्या था आपका, क्लोज्ड इंटरवल में -पाई बाई 2 से प्लस पाई बाई 2 और -0 इसमें इंक्लूड नहीं होगा, ठीक है। 0 को आप ये अपने ब्रैकेट में लिखेंगे क्योंकि 0 क्या है, अकेला एक एलिमेंट है जो इस रेंज में प्रेजेंट नहीं होगा, या हम बोले इस कोसेक के डोमेन में प्रेजेंट नहीं होगा। अब हम बात करते हैं हमारे वेवफॉर्म की, ठीक है। तो यहाँ हमने कोसेक फंक्शन की वेवफॉर्म ड्रॉ करी है और इधर कोसेक इनवर्स की हमने वेवफॉर्म ड्रॉ की है, ठीक है। कोसेक की वेवफॉर्म में क्या किस तरीके से हमने ड्रॉ किया है, तो देखिए ये हो गया अपना एक्स एक्सिस और ये हो गया वाई एक्सिस। हमने एक्स एक्सिस पे सारे एंगल्स को लिख दिया है 0, pi by 2, pi, 3 pi by 2, 2 pi, और वाई एक्सिस पे हमने नंबर्स को रिप्रेजेंट किया है 1 2 3, ठीक है। अब क्या करते हैं, देखो आप कोसेक की वैल्यू पुट करके देखते जाइए। जैसे तो कोसेक 0 अगर हम रखते हैं तो 0 डिग्री पे कोसेक की वैल्यू कितनी होती है, not defined होता है। तो इसका मतलब देखो यहाँ पे अगर हम x की वैल्यू 0 रखते हैं तो कहीं पे आपको कोसेक डिफाइंड कर रहा है क्या, कोई पॉइंट हमको नहीं मिल पाएगा। तो ठीक है, हमने 0 को छोड़ दिया। इसके बाद आगे बढ़ते हैं हम, अगर हम कोसेक पाई बाई 2 रखते हैं तो पाई बाई 2 पे कोसेक की वैल्यू कितनी मिलती है, 1 मिलती है, तो देखिए ये हमने 1 पे मार्क कर लिया इसको, ठीक है। इसके अलावा जो भी हम दूसरी वैल्यू रखेंगे तो ऐसे हमको वैल्यूज़ मिलती जाएगी, तो हम सबको ज्वाइन करेंगे तो इस तरीके से हमारा ग्राफ बनेगा। फिर आप देखो कोसेक की वैल्यू 180 डिग्री रखो, मतलब पाई रख के देखते हैं, तो कोसेक पाई या हम बोले कोसेक 180 डिग्री कितना होगा, वो भी आपका not defined होगा। तो देखिए यहाँ पे हम उसको पाई पे डिफाइंड नहीं कर सकते। तो आप देखिए जो दोनों लाइन हमने बनाई है, एक तो हमारी वाई एक्सिस है और दूसरी ये जो डॉटेड लाइन आपको दिख रही है, इन दोनों पे कभी भी ये जो ग्राफ है ना आपका, ये कभी भी आपको जो है टच होता हुआ दिखाई नहीं देगा। ये इससे हमेशा क्या रहेगा, दूर रहेगा। क्यों? क्योंकि 0 पाई 2 पाई इसके लिए क्या है, हमारा जो है कोसेक फंक्शन डिफाइंड नहीं है, है ना। हमने यहाँ पे दिखाया ना, देखे ये तो हमने बात कर रहे हैं, रेस्ट्रिक्शन लगा दिया है ना, तो -π/2 और π/2, देखो -π/2 और π/2 इन दोनों के बीच में क्या 0 पे डिफाइंड है, तो देखो ये 0 वाली लाइन है, 0 पे वाई एक्सिस पे कहीं पे ये ग्राफ टच हो रहा है तो इधर भी टच नहीं हो रहा और नीचे भी कहीं पे टच नहीं होगा। तो कहने का मतलब क्या है, 0 पे हम इसको डिफाइन नहीं कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमारा ये कोसेक फंक्शन का ग्राफ ड्रॉ होगा, ठीक है। अब इसका इन्वर्स बनाना है, क्या करना है, वही वैल्यूज़ को इंटरचेंज कर देना है, जो पहले ए बी था उसको अब बी ए कर देना है, ठीक है। तो हमने क्या करा, वाई एक्सिस पे सारे एंगल्स को ड्रॉ कर दिया, 0, π/2, पाई, 3 π/2, फिर 2 पाई और नीचे -π/2, -पाई, और एक्स एक्सिस पे अब हमने वैल्यूज़ लिख दी 1 2 3 4 5 एंड सो ऑन। अब देखो तो कॉस इनवर्स में क्या होगा, अब उसका इनवर्स कर देते हैं, तो इसका मतलब कि सॉरी कोसेक इनवर्स को अब क्या करना है, हमको इनवर्स कर देना है। तो कोसेक, अब हम क्या करेंगे, जो हमारा कोसेक फंक्शन है उसका इन्वर्स कर देना है। तो देखो इन्वर्स करेंगे तो क्या वैल्यूज़ मिलेगी आपको, यहाँ से देखिएगा, जैसे ही हम कोसेक इनवर्स 1 रखेंगे तो हमको मिलेगा π/2, है ना। इस तरीके से हम सारी वैल्यूज़ रखेंगे तो ये हमको ग्राफ इस तरीके से ग्राफ बन जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे भी आप देखिएगा, क्या देखिएगा कि हम जब भी वैल्यू रख रहे हैं ना, तो हम कितनी भी वैल्यू रखें कभी भी हमको यहाँ पे देखिए कोसेक में क्या नहीं मिल रहा है, 0 नहीं आएगा। मतलब आप x की वैल्यू कुछ भी रखो, y कभी भी हमको क्या होगा, 0 नहीं मिलेगा। मतलब रेंज में क्या होगा, आपको कभी 0 मिलेगा क्या? आप कोसेक में, कोसेक इनवर्स में कोई भी रियल नंबर रखो, है ना, सारे रियल नंबर रख सकते हैं एक्सेप्ट -1 और 1 के नंबर के बीच के नंबर को छोड़ के। तो देखो हम -1 और 1 के बीच तो कोई नंबर रख ही नहीं सकते, तो ये तो हमने छोड़ दिया इतना तो, है ना, हम रख ही नहीं पाएंगे क्योंकि हमारे डोमेन में ही ये चीज़ प्रेजेंट नहीं है। इसके अलावा हम 1 से लेके इन्फिनिटी तक कोई भी नंबर रखें या -1 से -इन्फिनिटी कोई भी नंबर रखें, तो रेंज क्या मिलेगा आपको, -π/2 और π/2 के बीच में मिलेगा, ठीक है। क्या मिलेगा, -π/2 से π/2 के बीच में, तो ये मिल रहा है। देखो -π/2 टू, सॉरी ये प्लस पाई बाई 2 हो गया और ये माइनस पाई बाई 2 हो गया। तो इसके बीच के सारे नंबर्स मिल रहे हैं हमको, रियल नंबर्स मिल रहे हैं माइनस पाई बाई 2 और पाई बाई 2 के बीच के, लेकिन जीरो नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे कभी भी आपकी x की वैल्यू रखने पे जीरो हमको रेंज में नहीं मिलने वाला। और ये देखिए, ये जो हमारी वैल्यूज़ होंगी, ये ब्रांच होगी, इसको हम बोलेंगे प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच। ये पूरा देखिए कहाँ से कहाँ तक डिफाइंड है, माइनस पाई बाई 2 से पाई बाई 2, तो ये है ना माइनस पाई बाई 2 से ये पाई बाई 2, तो ये भी इंक्लूडेड है और ये भी इंक्लूडेड है एक्सेप्ट जीरो। तो ये कहलाएगा आपका प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट फंक्शन सेक पे। तो सेक किस तरीके से डिफाइन है हमारा, sec such that r minus x, x such that x is equal to 2n plus 1 pi by 2, n belongs to z, z के आपके पास में इंटीजर्स, और गिव्स क्या मिल दे रहा है हमको, हमको रेंज में मिल रहा है r minus minus 1 to 1। क्या मतलब है फंक्शन को पहले थोड़ा बहुत समझ लेते हैं। तो इसका मतलब है कि इसमें क्या होंगे, सेक के डोमेन में ऑल रियल नंबर्स प्रेजेंट होंगे एक्सेप्ट काय को छोड़ के odd multiple of pi by 2। तो हम इसको बोल सकते हैं कि domain is not defined for, काय के लिए डिफाइंड नहीं है ये, तो not defined for odd multiple of pi by 2, है ना, पाई बाई 2 के ओड मल्टीपल के लिए डिफाइंड नहीं है। और इसमें क्या होगा रेंज में, तो रेंज में ऑल रियल वैल्यूज प्रेजेंट होंगी एक्सेप्ट ऑल रियल वैल्यूज, ये क्या होंगी रेंज में प्रेजेंट होंगी एक्सेप्ट किसको छोड़ के, except y greater than -1 and less than 1, मतलब -1 और 1 के बीच की वैल्यू जो है रेंज में प्रेजेंट नहीं होगी, जैसा कि हमने कोसेक में देखा था सेम वैसे ही। चलिए अब हम आते हैं अपने इसके रेस्ट्रिक्शन पर। अगर हम यहाँ पे इसके डोमेन में रेस्ट्रिक्शन लगा दें तो क्या हो जाएगा, तो हम यहाँ पे रेस्ट्रिक्शन लगाएंगे, काय काय के बीच में लगाते हैं, तो हम लगाएंगे जो हमने कोस में लगाया था। कोस में रेस्ट्रिक्शन कहाँ से कहाँ तक लगाया था, 0 से लेके पाई तक लगाया था। तो सेक में भी हम क्या करेंगे, रेस्ट्रिक्शन लगा देंगे 0 से पाई तक, ठीक है। लेकिन यहाँ पे कंडीशन क्या है, ये कंडीशन है कि ये काय के लिए डिफाइंड नहीं है, पाई बाई 2 के ओड मल्टीपल के बीच में। तो 0 और पाई के बीच में कौन सी वैल्यू आती है, तो पाई बाई 2 आता है, तो पाई बाई 2 जो है इसमें प्रेजेंट नहीं होगा, तो उसको इस तरीके से लिखना पड़ेगा, sec is defined for such that 0 to pi minus, उसमें से क्या माइनस कर दोगे, पाई बाई 2, क्योंकि पाई बाई 2 यहाँ प्रेजेंट नहीं होने वाला। और रेंज क्या रहेगी, तो हमने बोला था रेंज में तो कोई चेंज आएगा नहीं, तो वो आपको एज it is लिख देना है। इसके अलावा कुछ और ब्रांच के लिए भी हो सकता है, है ना, तो और कौन सी ब्रांच होती है तो उस पर भी एक देख लेते हैं। जैसे हो सकता है माइनस पाई से 0, माइनस, इसमें से क्या माइनस हो जाएगा, माइनस पाई बाई 2, एक ये ब्रांच हो सकती है। और क्या हो सकता है, और दूसरी ब्रांच हो सकती है पाई से लेके 2 पाई तक, इसमें क्या प्रेजेंट नहीं होगा, तो इसमें, हाँ इसमें आपका जो है पाई बाई 2 प्रेजेंट नहीं होगा, सॉरी 3 पाई बाई 2 प्रेजेंट नहीं होगा। और भी इसमें बहुत सारी ब्रांचेस हो सकती हैं और इधर भी आप बहुत सारी नेगेटिव में ब्रांचेस ले सकते हो। अब इसका अगर हमको इन्वर्स निकालना है तो इन्वर्स क्या हो जाएगा, तो आप लिख देंगे सेक इन्वर्स सच that. क्या करना है, जो पहले रेंज था अब क्या बन जाएगा अपना डोमेन, तो यहाँ लिख दो r minus -1 to 1। अब तो सब समझ में आ रहा होगा, इतने क्वेश्चन हमने कर लिए हैं, है ना। और इधर क्या हो जाएगा, जो पहले डोमेन था वो अब क्या बन जाएगा रेंज, तो 0 to pi minus pi by 2। तो ये हो गया अपना principal valued branch, principal valued branch. अब हम बात करते हैं वेवफॉर्म्स की। तो देखिए y is equal to sec x, इसके लिए हमने जो वेवफॉर्म ड्रॉ की है, अगेन वही किया, x axis पे हमने सारे एंगल्स को रिप्रेजेंट किया है, y axis पे हमने वैल्यूज को रिप्रेजेंट किया है। आप देखिए इसमें क्या कंडीशन थी, तो इसमें कंडीशन ये है कि पाई बाई 2 के जो ऑड मल्टीपल्स है वो यहाँ पर प्रेजेंट नहीं होंगे, है ना। तो देखिए क्या ऑड मल्टीपल्स यहाँ पे प्रेजेंट है, तो देखो pi by 2, 3 pi by 2, minus pi by 2, ये सब पे यहाँ पे कोई वैल्यू हमको नहीं मिलेगी, है ना। तो आप देखो हमने जैसे कि रखा सेक की वैल्यू हम 0 रखते हैं, तो sec 0 is equal to कितना होता है, तो सेक 0 की वैल्यू मिलती है अपने को 1 मिलती है, ठीक है। इसके अलावा दूसरी वैल्यूज हम रखते जाएंगे तो अगेन हमारा ग्राफ क्या होगा, इस तरीके से बन जाएगा, है ना। फिर कुछ वैल्यूज हमने यहाँ पे रखी पाई बाई 2 और 3 पाई बाई 2 के बीच की वैल्यूज, तो हमारा ग्राफ इस तरीके से बना। अब देखो सेक की वैल्यू अगर हम पाई बाई 2 रखते हैं, मतलब 90 डिग्री रखते हैं, तो क्या होता है, not defined होता है। सेक 90 डिग्री पे क्या होगा, not defined. तो देखो यहाँ पे कभी भी पाई बाई 2 पे हमको कोई वैल्यू यहाँ पे नहीं मिलेगी, इसलिए ये जो आपकी ब्लू लाइन है ना, आप देख रहे हो कभी भी ये इस डॉटेड लाइन से टच नहीं होगी, क्योंकि पाई बाई 2 पे हमको कोई वैल्यू नहीं मिलने वाली है। उसी तरीके से माइनस पाई बाई 2 पे भी हमको सेक की कोई वैल्यू नहीं मिलेगी, तो यहाँ पे भी ये लाइन जो है इन दोनों लाइन आपस में टच नहीं होगी। तो ये बना अपना सेक का ग्राफ, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, इसका सेक इनवर्स फाइंड आउट करते हैं। तो इनवर्स के लिए क्या किया हमने, वाई एक्सिस पे सारे एंगल्स को ड्रॉ कर दिया और एक्स पे हमने वैल्यू को रखा, ठीक है। यहाँ पे क्या किया, तो आप देखो सेक इनवर्स की वैल्यू अगर हम 0 रखेंगे तो उसके लिए हमारा जो इनवर्स फंक्शन है वो डिफाइंड नहीं होगा। यहाँ पे क्या रखना है, आप देखिए खुद ही देखिए कि डोमेन में क्या प्रेजेंट है। डोमेन में हमको रखना है all real numbers except -1 और 1 के बीच के नंबर्स को छोड़कर। इसका मतलब -1 और 1 के बीच के तो हम कोई नंबर रख ही नहीं सकते हैं, क्योंकि वो हमारे पास में यहाँ डोमेन में अवेलेबल नहीं है, ठीक है। तो वो वैल्यूज हम यहाँ पे नहीं रख पाएंगे।
इसके अलावा कोई भी नंबर आप रख के देख लो, जैसे कि 1 रखते हैं, ठीक है। अब चूंकि ये ओपन इंटरवल है इसलिए इसमें -1 और 1 तो काउंट होगा नहीं, तो मतलब -1 और 1 हम जो है डोमेन में रख सकते हैं। तो अगर हम 1 रखते हैं तो हमको मिलता है सेक इनवर्स की वैल्यू अगर 1 रखेंगे तो हमको कितना मिलेगा, 0, ठीक है। कुछ वैल्यूज हम रखेंगे तो इस तरीके से हमको यहाँ पे ग्राफ मिलता जाएगा। अब यहाँ पर आप देखिए हमारी जो रेंज है वो कहाँ से कहाँ तक डिफाइंड है, तो रेंज हमको मिल रही है 0 से पाई, ठीक है। अब 0 यहाँ है और पाई यहाँ है, मतलब इन दोनों के बीच का जो है ये होगा अपना प्रिंसिपल वैल्यूड ब्रांच। तो कहाँ से कहाँ तक, तो ये देखिए ये और इतना। अब यहाँ पे कंडीशन क्या है, पाई बाई 2 जो है वो हमारे लिए डिफाइंड नहीं है, है ना। तो पाई बाई 2 कभी भी अपना 0 से पाई के बीच में नहीं आएगा, इसलिए आपको देखो ग्राफ इस तरीके से दिखाई दे रहा है, पाई बाई 2 पे कोई वैल्यू नहीं मिलेगी। तो ये होगी अपनी प्रिंसिपल वैल्यूड ब्रांच, कौन कौन सी, ये और ये दोनों मिला के, ठीक है, बिटवीन 0 टू पाई। तो इसलिए ग्राफ हमको ऐसा टुकड़े में मिल रहा है। अब देखिए हमारे पास अब आता है फिफ्थ फंक्शन। फिफ्थ फंक्शन क्या था हमारा, टेन। ओके, तो टेन किस तरीके से डिफाइंड है, इसमें डोमेन में सारे रियल नंबर्स प्रेजेंट है, माइनस किसको छोड़ के, एक्स को, और एक्स क्या है, odd multiple of pi by 2। मतलब कि हम बोल सकते हैं कि जो हमारा डोमेन है वो क्या है, not defined for काय के लिए डिफाइंड नहीं है, for odd multiple of pi by 2, है ना, odd multiple of pi by 2 के लिए डिफाइंड नहीं है। मतलब इसमें क्या क्या प्रेजेंट नहीं होगा, पाई बाई 2 प्रेजेंट नहीं होगा, माइनस सॉरी फिर 3 पाई बाई 2 प्रेजेंट नहीं होगा, 5 पाई बाई 2 प्रेजेंट नहीं होगा, 7 पाई बाई 2 प्रेजेंट नहीं होगा, एंड सो ऑन। और इधर हम देखेंगे तो माइनस पाई बाई 2 प्रेजेंट नहीं होगा, माइनस 3 पाई बाई 2 प्रेजेंट नहीं होगा, एंड सो ऑन। तो ये सारे वैल्यूज़ हमारे डोमेन में प्रेजेंट नहीं होंगे। इसके अलावा बाकी सारे रियल नंबर्स हमारे डोमेन में प्रेजेंट है। और जो रेंज है वो तो हमको साफ साफ दिखाई दे रहा है कि ये रियल नंबर्स हैं, तो सारे रियल नंबर्स यहाँ पे प्रेजेंट हो गए। तो अब हम यहाँ पे इसको डिफाइन करते हैं, ठीक है। हम क्या करते हैं, सबसे पहले तो इसके डोमेन को रेस्ट्रिक्ट कर देते हैं। कहाँ से कहाँ तक रेस्ट्रिक्ट करेंगे, तो देखो हमको यहाँ पे रेस्ट्रिक्शन करना है डोमेन का, जैसा कि हमने साइन में किया था। साइन में क्या किया था, हमने किया था माइनस पाई बाई 2 से प्लस पाई बाई 2, ठीक है। ध्यान रहेगा साइन, कोसेक और टेन तीनों में क्या होगा, माइनस पाई बाई 2 से पाई बाई 2। अब क्या करना है, ठीक है, अब डिफरेंस क्या है, देखो साइन में क्या था, क्लोज्ड इंटरवल में माइनस पाई बाई 2 से पाई बाई 2 था। कोसेक में क्या था, माइनस पाई बाई 2 से पाई बाई 2 था क्लोज इंटरवल में, बट उसमें से हम क्या कर रहे थे, 0 माइनस कर रहे थे। और टेन में क्या करेंगे, ओपन इंटरवल में रखेंगे।
ठीक है, तो ओपन इंटरवल में क्यों रख रहे हैं हम, तो ओपन इंटरवल में इसलिए रख रहे हैं, देखो यहाँ से -π/2 और π/2 ये हमारे डोमेन में प्रेजेंट ही नहीं है। ठीक है, इसलिए क्या करना पड़ेगा हमको, ओपन इंटरवल लगाना पड़ेगा। इसका मतलब क्या है कि इन दोनों के बीच के हम नंबर सारे रखेंगे, इन दोनों को छोड़कर। ठीक है, ये इंक्लूडेड नहीं होगा। और रेंज क्या मिलेगा, तो वही जो हमारा रेंज है। तो हमने इसके डोमेन को रेस्ट्रिक्ट कर दिया। अब बात करते हैं इसका इन्वर्स अगर निकालना है तो क्या होगा आपका टेन इनवर्स, तो टेन इनवर्स हो जाएगा सच that, है ना, जो हमारे पास में रेंज था अब क्या बन गया डोमेन, और जो अब हमारे पास में डोमेन था पहले वो अब बन जाएगा रेंज। तो ओपन इंटरवल में -π/2 से +π/2, इसको हम बोलेंगे principal valued branch, principal valued branch. अब हम बात करते हैं यहाँ पे वेव फॉर्म की। ठीक है, तो यहाँ पे हमने टेन की वेव फॉर्म बनाई है और इधर हमने टेन इनवर्स की वेव फॉर्म बनाई है। देखिए अब टेन की वेव फॉर्म कैसे बनेगी, तो यहाँ पे हमारे पास डोमेन क्या है, ओपन इंटरवल में -π/2 से +π/2, मतलब इन दोनों के बीच के सारे नंबर्स हम रखेंगे, है ना। अब पहले तो हम चेक करते हैं, देखो -π/2 तो हमको यहाँ पे रखना नहीं है, है ना, क्यों, क्योंकि देखो -π/2 के लिए डिफाइंड नहीं है, ओपन इंटरवल है ना, तो मतलब -π/2 तो हम रख ही नहीं पाएंगे और π/2 भी हम नहीं रखेंगे। तो आप ये डॉटेड लाइन देख रहे हैं, इसका मतलब है जो ग्राफ होगा आपका कभी भी -π/2 और π/2 को क्रॉस नहीं करेगा। ये जो आपकी ब्लू लाइन दिख रही है ना वेव फॉर्म, ये हमेशा इसके अंदर ही रहेगी। ठीक है, ये हो गई पहली बात। अब आप हम इसकी वैल्यूज़ रखते हैं, देखो वैल्यूज़ रख के देख लो, इस तरीके का ग्राफ बनेगा। जैसे एक वैल्यू हम रखते हैं tan 45, tan 45 का कितना मिलता है अपने को 1, तो देखो ये tan 45 क्या होगा, इसके बीच में ही होगा, तो यहाँ पे क्या मिल रहा है अपने को 1 मिल रहा है। इस तरीके से -45 डिग्री रखेंगे तो हमको मिलेगा -1। तो ये ग्राफ इस तरीके से और भी वैल्यू रखेंगे तो ये ग्राफ हमारा ऐसा बनेगा। तो ये देखिए इस तरीके का हमारा टेन की वेवफॉर्म बनती है। ठीक, अब इसका इन्वर्स फाइंड आउट करते हैं, टेन इनवर्स। अब यहाँ पे हमको क्या करना है, कोई भी रियल नंबर हम रख सकते हैं डोमेन में। रेंज हमेशा क्या मिलेगी आपको, -π/2 से π/2 के बीच में। तो अब हमने क्या करा, वाई एक्सिस पे सारे एंगल्स को ड्रॉ कर दिया और एक्स एक्सिस पे हमने नंबर्स को रिप्रेजेंट करा है। ठीक है, अब आप देखो टेन इनवर्स में कोई भी रियल नंबर रख के देखो, 0 रखोगे तो टेन इनवर्स 0 पे क्या मिलेगा आपको, 0 मिलेगा। टेन इनवर्स 1 रखोगे तो 45 डिग्री मतलब π/4 मिलेगा आपको, यहाँ मिल जाएगा, है ना। अब इसके बाद आप कोई भी नंबर रखो, कभी भी आपको वैल्यू -π/2 मिलेगी क्या, नहीं मिलेगी। टेन इनवर्स में आप कोई भी रियल नंबर रखोगे आपको क्या होगा, रेंज हमेशा -π/2 से कम ही रहेगा।
उसी तरीके से सॉरी हाँ प्लस पाई बाई 2 से कम रहेगा, और नीचे भी आपका क्या रहेगा, माइनस पाई बाई 2 से कम रहेगा। तो आप देखिए ये जो ग्राफ दिखाई दे रहा है ना, ये माइनस पाई बाई 2 और प्लस पाई बाई 2 के बीच में ही रहने वाला है, ठीक। तो अब यहाँ पर बात आती है अपनी प्रिंसिपल वैल्यूड ब्रांच की। तो हमारी प्रिंसिपल वैल्यूड ब्रांच क्या हो जाएगी, ये माइनस पाई बाई 2 से पाई बाई 2 जो हमारी रेंज है, इसको हम बोलेंगे प्रिंसिपल वैल्यूड ब्रांच। तो ये हो गया आपका प्रिंसिपल वैल्यूड ब्रांच। अब हमारा आता है लास्ट ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन कोट, ठीक है। अब कोट किस तरीके से डिफाइंड है, तो इसमें क्या है, डोमेन में सारे रियल नंबर प्रेजेंट है एक्सेप्ट एक्स। एक्स क्या है, एक्स है आपका इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ पाई। इसका मतलब हम बोल सकते हैं कि जो हमारा डोमेन है वो क्या हो गया आपका not defined for, काय के लिए डिफाइंड नहीं है, for integral multiple of pi, ठीक है। पाई का इंटीग्रल मल्टीपल के लिए ये डिफाइंड नहीं है। कौन कौन से होंगे वो इंटीग्रल मल्टीपल, जैसे पाई के लिए डिफाइन नहीं होगा, 2 पाई के लिए डिफाइन नहीं होगा, 3 पाई के लिए डिफाइन नहीं होगा, एंड सो ऑन। इसके अलावा <coughs> -2 पाई, -3 पाई, इन सब के लिए भी आपका डोमेन डिफाइंड नहीं होगा। अब हम बात करते हैं इसके रेस्ट्रिक्शन की। हम इसको रेस्ट्रिक्ट कहाँ से कहाँ तक करेंगे, तो कोट को हम रेस्ट्रिक्ट कर देते हैं 0 से पाई, है ना। कहाँ करेंगे, 0 से पाई, जैसा हमने कोस के केस में किया था। लेकिन यहाँ पे ब्रैकेट कौन सा आएगा, ओपन ब्रैकेट आएगा, ठीक है। इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब है यहाँ पे 0 इंक्लूडेड नहीं होगा। देखो जब हम यहाँ पे n का वैल्यू कोई भी इंटीग्रल रखेंगे तो 0 भी रखेंगे तो क्या होगा, उसमें 0 भी आ जाएगा, मतलब कि 0 -2 पाई, तो यहाँ पे 0 भी प्रेजेंट नहीं होगा, ठीक है। तो 0 भी इसमें इंक्लूड नहीं होगा, इसलिए हमको क्या करना पड़ा, यहाँ पे ओपन इंटरवल लगाना पड़ा। और रेंज क्या मिलेगी, रेंज तो यही मिलना है आपको, ऑल रियल नंबर्स, ठीक है। अब इसका इन्वर्स निकालेंगे, क्योंकि ये फंक्शन क्या हो जाएगा आपका 1 1 और ऑन टू होगा। अब 1 1 और ऑन टू है तो हम इसका इन्वर्स फाइंड आउट कर सकते हैं। तो इसका इन्वर्स क्या होगा, तो कोट इन्वर्स सच that क्या होगा, डोमेन की जगह तो रेंज आ जाएगा और रेंज की जगह आपका डोमेन आ जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका 0 टू पाई, और इसको हम बोलेंगे प्रिंसिपल वैल्यूड ब्रांच। इसके अलावा कुछ और ब्रांच भी हो सकती थी, क्या क्या हो सकती थी, हम ले सकते थे माइनस पाई से 0, ठीक है, या फिर हम 0 से पाई तो लिया है हमने, पाई से 2 पाई, उसके बाद 2 पाई से 3 पाई, इस तरीके से हम और भी बहुत सारी ब्रांचेस ले सकते हैं। But this is our principal valued branch. क्या होगी प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच आपकी, cot inverse R to 0 to pi.
अब आती है बारी हमारी वेव फॉर्म्स की, ठीक है। अब देखिए वेव फॉर्म्स में क्या क्या है, तो सबसे पहले हमने कोट की वेव फॉर्म बनाई, ठीक है। अब ये क्या है, 0 और पाई के लिए डिफाइंड नहीं है, तो आप देखिए 0 और पाई पे कभी भी हमारा जो है ग्राफ इसको क्रॉस नहीं करेगा, मतलब 0 और पाई पे हमको कोई वैल्यू नहीं मिलेगी। तो आप देखिए हमारा ग्राफ किस तरीके से बन रहा है, इस तरीके से बन रहा है। ये जो दोनों डॉटेड लाइन और ये लाइन है, इनके बीच में कभी भी ये ग्राफ इसको क्रॉस नहीं करेगा, मतलब इनके बीच में ही ये ग्राफ रहने वाला है। अब बात करते हैं हम हमारे कोट इनवर्स फंक्शन की। अब देखिए कोट इनवर्स फंक्शन में क्या रखना है हमको, डोमेन में आर है, मतलब हमने यहाँ पे रियल नंबर्स रखे तो हमको जो वेव फॉर्म मिलेगी, मतलब जो रेंज मिलेगी वो क्या मिलेगी, 0 से पाई के बीच में। आप देखिए यहाँ पे हम x पे जब रियल नंबर्स पुट कर रहे हैं, है ना, तो आपकी वेव फॉर्म किस तरीके से दिखाई दे रही है, ये आपको वेव फॉर्म दिखाई दे रही है, है ना, जो पाई के बीच में लाई करेगी, 0 और पाई के बीच में लाई करेगी। इसका मतलब ये है कि हम रियल नंबर कुछ भी रखें यहाँ पे, कभी भी हमारी ये वैल्यू पाई को क्रॉस नहीं करेगी और ना ही ये नीचे जाके 0 को क्रॉस करने वाली है। तो हमेशा आपका जो रेंज है वो इन दोनों के बीच में ही रहने वाला है।